Good morning all dear student. If you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. बच्चों आज गणित देख रहे हैं, कक्षा नाइन की पाठ्यपुस्तक अध्ययन करेंगे और प्रश्नावली 1.1 का अध्ययन किए हैं और आज हम प्रश्नावली 1.2 का अध्ययन करेंगे। तो आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो अभी subscribe कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें। आइए क्लास को शुरू करते हैं। बच्चों देख रहे हैं आपके पास प्रश्नावली 1.2 आ चुका है और ये एक नंबर में लिखा है कि नीचे दिए गए कथन सत्य है या असत्य है, कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए। तो ये क्वेश्चन देख रहे हैं, एक नंबर क्वेश्चन है, दो नंबर क्वेश्चन है और तीन नंबर क्वेश्चन है। आइए अच्छी तरह से इसको देखते हैं कैसे इसको बनाएंगे। बच्चों देख रहे हैं एक नंबर में क्या करना है आपको कि प्रत्येक अपरिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या होती है, तो ये सत्य है, ये सत्य लिखेंगे। और इसमें करना क्या, कुछ नहीं करना है, इसमें कारण को लिखना है। तो कारण क्या लिखेंगे, तो कारण को लिखेंगे तो वास्तविक संख्याओं में अपरिमेय संख्याएं भी होती है। बस आपका एक नंबर का आंसर क्लियर हो गया। बच्चों दो नंबर देख रहे हैं कि संख्या रेखा का प्रत्येक बिंदु रूट एम के रूप में रूप का होता है, जहां एम एक प्राकृतिक संख्या है। तो इस कथन को हम असत्य कहेंगे, असत्य कहेंगे तो आपको कारण भी तो देना है ना। आइए कारण को देख रहे हैं, अच्छी तरह से देखें बच्चों आपका क्या है। तो इसे लिखेंगे बच्चों कारण में कि संख्या रेखा पर ऋणात्मक और धनात्मक संख्याएं होती है और प्रत्येक बिंदु पर एक वर्गमूल हो और यह संभव नहीं है, इसलिए यह कथन असत्य है। तीन नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं बच्चों कि प्रत्येक वास्तविक संख्या एक अपरिमेय संख्या होती है, तो ये असत्य है। असत्य है तो आपको कारण भी लिखना है। तो कारण है कि वास्तविक संख्याओं में परिमेय संख्याएं भी होती है। ये आपका रीजन हो गया बच्चों। इस तरह से इसको बनाया जाता है, कुछ नहीं करना है, ये काफ़ी ही सरल है, आपको कारण ही लिखना है। बच्चों दो नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं क्या है कि क्या सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय होते हैं? यदि नहीं तो एक ऐसी संख्या का वर्गमूल का उदाहरण दीजिए जो एक परिमेय संख्या है। तो आइए बच्चों इसका आंसर क्या लिखेंगे, आइए देखते हैं। बच्चों ये आपका आंसर हो गया, लिखेंगे इसका नहीं और सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय नहीं होते हैं, जैसे रूट वन बराबर वन। तो इस तरह इसको साबित कर सकते हैं। ये आपको रीजन लिखना था कि क्यों नहीं होगा और क्यों अगर होगा तो ये आपको आंसर लिखना है। इसी तरह से इसे बनाया जाता है। आइए बच्चों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बच्चों देख रहे हैं आपके पास तीन नंबर क्वेश्चन आ गया है। कौन सा क्वेश्चन है कि दिखाइए कि संख्या रेखा पर रूट पाँच को किस प्रकार निरूपित किया जा सकता है। तो बच्चों इसे कैसे बनाएंगे, ये आप इसके ले लीजिए और उसके बाद ये आप प्रोटेक्टर ले लीजिए और उसके बाद क्या करेंगे, इसे अच्छी तरह से बनाएंगे। आइए एक लाइन को पहले खींच लेते हैं बच्चों अच्छी तरह से।
देखें, समझें और बनाने का प्रयास करेंगे। आप यहाँ से एक लाइन को ड्रॉ कर सकते हैं जो किसी नाप का रहे, इससे कोई मतलब नहीं है। यहाँ से यहाँ आप लाइन को ड्रॉ कर लीजिए और उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर से देखिए बीच पॉइंट में आप जीरो को इंडिकेट कीजिए, ये आपका जीरो हो गया। यहाँ से आपका एक होगा, यहाँ आपका दो लिखा जाएगा, यहाँ आपका बच्चों तीन लिखा जाएगा, यानी ये इक्वल रहता है, और यहाँ आप चार लिखेंगे। बच्चों ध्यान रहे, जब ये आपका प्लस में है तो ये उल्टा जब लिखते हैं तो ये आपका माइनस में होता है, minus one, minus two, minus three और ये आपका बच्चों माइनस फोर हो गया। यहाँ तक आप भली भांति जान रहे हैं बच्चों। अब इसको बनाया जाए तो कैसे इसको बनाएंगे बच्चों, ध्यान रहे आप समझेंगे कि कैसे इसको बनाएंगे, अच्छी तरह से देखिए इसको बच्चों। अब आप यहाँ क्या करेंगे, यहाँ से अब रेखा को जो देख रहे हैं ये जीरो और दो, तो यहाँ तक हमने रेखा को खींचा और ये आपका डायमीटर कितना यहाँ से आपका लिए, कितना लिए, ये आपका दो इकाई लिए, यानी दो सेंटीमीटर लिए। और ये दो सेंटीमीटर जब आपका है बच्चों, तो यहाँ जब देखें यहाँ आपका जीरो है, ये वन है, ये टू है, तो यहाँ से यहाँ की दूरी कितना है, टू, टू इंची है, यानी टू सेंटीमीटर को लिए या टू इकाई को माने, ये भी हो सकता है। और यहाँ से आपको कितना लेना है, इसको यहाँ से एक इकाई लेना है, यानी एक सेंटीमीटर लेना है। तो आप देखें इंची को यहाँ पर खड़ा करेंगे बच्चों और एक सेंटीमीटर ही लेना है। कहाँ पर लेंगे, जहाँ पर आपका दो इंडिकेट किया है। तो एक सेंटीमीटर लेकर आप इसे अच्छी तरह से देखिए बच्चों, यहीं पर इसका कमाल होता है कि कैसे इसको बनाया जाए। आप यहाँ से अच्छी तरह से यहाँ से यहाँ देखेंगे तो ये आपका एक सेंटीमीटर को इंडिकेट करता है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आप इस तरह से लिखेंगे, ये लाइन को लंबवत खड़ा करेंगे और ये कितना का है बच्चों, ये आपका एक सेंटीमीटर का है। इसे आप अच्छी तरह से याद रखेंगे। अब बच्चों आपको क्या करना है, आप देखें आपका ये क्या हो गया, ये आपका ए हो गया और ये आपका क्या हो गया बच्चों, ये आपका बी हो गया। इसे अच्छी तरह से जान रहे हैं, ये आपका ए हो गया, ये आपका बी हो गया, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका सी हो जाएगा बच्चों। तो आप क्या करें, अच्छी तरह से देखिए इसको बच्चों, जीरो यहाँ आपका ए जो दिया है, ए से सी के मध्य कोण को दोनों को मिला देना है। अच्छी तरह से स्केल को सजाइए और यहाँ से आप अच्छी तरह से इसको आराम से इसको मिला दीजिए बच्चों। ये देखिए बच्चों आपका यहाँ इंडिकेट हो गया। अच्छी तरह से इसको यहाँ से मिला लेंगे, यहाँ से यहाँ से अच्छी तरह से इसको मिला लेंगे। और मिला लेने के बाद बच्चों अब आप देखेंगे बच्चों, अब क्या करेंगे, यहाँ से इसको अच्छी तरह से ले लीजिए इसको बच्चों। अब यहाँ पर जीरो में इसको पॉइंट को रखेंगे और पॉइंट को रखने के बाद बच्चों आप क्या करेंगे, अच्छी तरह से यहाँ से आपको चाप लेना है। अच्छी तरह से देखिए बच्चों कहाँ पर ये कट रहा है, ये बिंदु जहाँ कट रहा है उस बिंदु को हम क्या कहेंगे, इसको डी बिंदु कहेंगे। ये देखिए बच्चों आपका ये कटान बिंदु हो गया। ये क्या हो गया, ये ये डी लिखेंगे, यानी ए बी और ये सी हो गया और ये बच्चों आपका डी हो गया। और ये जो आप देख रहे हैं ये कर्ण, ये कितना है, ये रूट फाइव है। तो ये आपका कर्ण को कह रहा है। बच्चों अब ध्यान रहे इसको कैसे बनाएंगे, आप अच्छी तरह से इसको देखते चलिए। तो यहाँ हम क्या देख रहे हैं बच्चों, आपके पास दिखाई दे रहा है कि ए सी बराबर ए डी है, बराबर क्या है, रूट फाइव है। यानी ए सी, ए सी ये ए सी है और ये देख रहे हैं ए डी है, ए और डी ये बराबर किसका है, आप देख रहे हैं अच्छे से रूट फाइव के बराबर है। तो ये अच्छी तरह से आप समझ गए होंगे कि ए डी का मान कितना आ गया आपका, ए डी का मान आपका रूट फाइव आ गया इसको। अब बच्चों ये कैसे बनाएंगे, ये पाइथागोरस प्रमेय के साथ हम चलेंगे। तो आइए पाइथागोरस प्रमेय के साथ हम हल करते हैं। बच्चों जब हम पाइथागोरस प्रमेय का यूज करेंगे तो उसमें हम क्या देखते हैं, यहाँ देखते हैं कर्ण आपका होता है तो क्या होता है, कर्ण स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, आधार स्क्वायर, और क्या होता है बच्चों, प्लस लंब स्क्वायर भी होता है। इस चीज़ को आप भली भांति जान रहे हैं। तो बच्चों आप देखिए आपका यदि यहाँ आपका कर्ण स्क्वायर है तो यहाँ हम क्या समझते हैं, इक्वल टू यहाँ क्या है, आधार आपका है ना, तो आधार आपका कितना है, आधार हम कितना लिए यहाँ पर देख रहे हैं दो सेंटीमीटर का है। तो यहाँ क्या लिखेंगे, आधार दो सेंटीमीटर लिखेंगे, प्लस लंब कितना लिए थे, लंब यहाँ आपका एक सेंटीमीटर है, तो यहाँ लिखेंगे एक सेंटीमीटर लिखेंगे। बच्चों अब आगे काम को देखिए कैसे क्या काम होता है। तो दो पर वर्ग है कितना होगा, दो दूनी चार हो गया, प्लस वन का वन स्क्वायर करेंगे कितना होगा, वन होगा। अब दोनों को जोड़ देते हैं तो बच्चों कितना होता है, पाँच हो जाता है। तो यहाँ मेरा क्या आ गया बच्चों, आप देख रहे हैं कर्ण स्क्वायर कितना आ गया आपका बच्चों, कर्ण स्क्वायर इक्वल टू फाइव आ गया। अब बच्चों आपको याद रहना चाहिए कि आप देखिए यहाँ आपका स्क्वायर है और यहाँ फाइव है, तो अब इसको हम इक्वल कैसे करेंगे, इसको अच्छी तरह से समझिए। यहाँ लिखेंगे कर्ण स्क्वायर, अच्छी तरह से लिखेंगे कर्ण स्क्वायर इक्वल टू, अगर यहाँ आपका रूट है या स्क्वायर है तो हमें भी यहाँ फाइव है तो इसको भी तो हमको स्क्वायर करना होगा। जब इसको स्क्वायर करेंगे तो ये साइड में भी स्क्वायर रखा जाता है। बच्चों इसे अच्छी तरह से याद रखें। अब क्या करेंगे, ये रूट और ये आपका स्क्वायर ये दोनों कट जाता है। तो अब मेरे पास क्या बच गया बच्चों, आप देख रहे हैं कर्ण आपका बच गया, कर्ण इक्वल टू क्या बच गया बच्चों, कर्ण यहाँ आपका रूट है तो ये क्या बच गया, कर्ण रूट फाइव हो गया। तो बच्चों आपका वैल्यू क्या आ गया, A C equal to root five, जो कि हम कर्ण की वैल्यू निकाल दी, ये आपको कह रहा था, यही बच्चों आपका आंसर हो गया। बच्चों आप तीन नंबर तक आंसर को देखें कैसे बना दिया जाता है। अब क्वेश्चन नंबर चार को देख रहे हैं, कक्षा के लिए क्रियाकलाप। ये आपका एग्जाम में नहीं आएगा, लेकिन आप इसे रचना कर लीजिए। ये जो बनाया हुआ है बच्चों, इसी तरह से आपको बनाते हुए आगे चलना है और इस प्रोसेस को आगे बढ़ाना है कि ये एक वर्गमूल का रूप धारण करता है, जिसको कहता है वर्गमूल सर्पिल की रचना कीजिए। ये आप आगे और बढ़ाएंगे, तो इसी को आगे बढ़ाना है। इसको देखते हुए आगे कैसे बढ़ाते हैं, आइए इसको अच्छी तरह से कंस्ट्रक्शन को करते हैं।
बच्चों आइए देखते हैं चार नंबर क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे। तो आपको क्या करना है, आप सीधी सी रेखा ले लीजिए बच्चों, कुछ नहीं करना, सीधी सी रेखा ले लीजिए और उसमें क्या करेंगे, ये आपको एक सेंटीमीटर लेने के लिए कहा रहा है। बात को समझिएगा, आपको एक सेंटीमीटर ही लेना है, इस बात को समझिएगा। तो आइए इसको अच्छी तरह से देखते चलिए। बच्चों देख रहे हैं ये कितना है बच्चों, ये आपका एक सेंटीमीटर है। और बच्चों यहाँ पर अब आप क्या करेंगे, ये चांद को ले लीजिए और चांद को लेने के बाद बच्चों अच्छी तरह से पॉइंट को इंडिकेट करेंगे, मिलाइए। और ये आपको क्या करना है बच्चों, यहाँ पर देखिए नब्बे डिग्री का आप यहाँ पर चिन्ह लगा लीजिए। और उसके बाद बच्चों क्या करेंगे, इस लाइन को यहाँ से अच्छी तरह से देखिए, जहाँ पर आपका इंडिकेट किए थे नब्बे डिग्री का, यहाँ से आप क्या करेंगे, एक सेंटीमीटर ही लेना है बच्चों, ध्यान रहे। तो देखिए बच्चों यहाँ से सेवन है और ये सिक्स है, तो ये मेरा कितना हो गया, एक सेंटीमीटर हो गया। तो ये एक सेंटीमीटर को लिए बच्चों, याद रहे आपको एक सेंटीमीटर यानी इससे कम होगा, ये यहाँ से की दूरी अधिक है लेकिन ये एक सेंटीमीटर ही है और ये आपका कितना है, एक सेंटीमीटर है। ये दोनों इक्वल है, इस चीज़ को बच्चों याद रखिएगा। आपको डाउट हो रहा है, आइए अच्छी तरह से बनाते हैं। और बच्चों देख रहे हैं ये आपका एक सेंटीमीटर हो गया। आप बच्चों यहाँ क्या करेंगे, ये जो रेखा हो गया, अब ये नब्बे डिग्री का बनाए, ये आपका कितना है, ये नब्बे डिग्री का है। अब ये दोनों एंगल को बच्चों आप अच्छी तरह से इसे मिला दीजिए, ये आपका मिल गया। अब मिला देने के बाद बच्चों पुनः क्या करेंगे, इसको अच्छी तरह से घुमाइए फिर से, और क्या करेंगे, फिर यहाँ रख कर आप क्या करेंगे बच्चों, आप यहाँ पर फिर से इसको रख कर फिर इसको नब्बे डिग्री का एंगल फिर खड़ा करेंगे और इसी तरह से बारी बारी से बच्चों आप बनाते चलेंगे। ये देखिए आपका पॉइंट दे दिए बच्चों। और यहाँ आप क्या करेंगे, ध्यान दीजिए बच्चों, सीखिए, बहुत ही अच्छा चीज़ है। अब यहाँ इस तरह से आप यहाँ कोण को मिलाएंगे और यहाँ कोण को मिलाने के बाद आप यहाँ देख रहे हैं कहीं भी आगे पीछे नहीं होना चाहिए। यहाँ पर आपका इंडिकेट है और यहाँ पर इंडिकेट है। बच्चों कितना लेते हैं, एक सेंटीमीटर ही लेना है, ध्यान रखिएगा बच्चों, नहीं तो ये आपका गलत हो जाएगा। तो अच्छी तरह से देखें कहाँ पर आपका कटान बिंदु था, ये आपका हो गया बच्चों। और यहाँ से क्या लेंगे, एक सेंटीमीटर का बात है ना, तो एक सेंटीमीटर लीजिए और यहाँ पर इसको खड़ा कर दीजिए। और फिर क्या करेंगे, इसको यहाँ से मिला दीजिए बच्चों, ये आपका हो गया। इस तरह अच्छी तरह से मिलाइए, कहाँ जब मिलेगा यहाँ पर इसको मिला दीजिए, ये आपका मिल गया इस तरह से। अब पुनः फिर जाइए कहाँ पर, फिर ये रेखा जो आपका यहाँ से खड़ा हुआ था नब्बे डिग्री का, ये नब्बे डिग्री का है। पुनः फिर आके यहाँ, फिर यहाँ से आप इसी तरह से नब्बे डिग्री का खड़ा कीजिए। फिर यहाँ से अच्छी तरह से देखिए कि कहाँ किस तरह से मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। यहाँ पर इस तरह से रखेंगे, फिर ये नब्बे डिग्री का यहाँ चिन्हा दीजिए, अच्छी तरह से देख लीजिए, ये नब्बे डिग्री का चिन्हा हो गया। और फिर बच्चों इसी प्रोसेस को लेते हुए आप आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, एक सेंटीमीटर का ही हम यूज कर रहे हैं बच्चों, तो याद रहे अधिक नहीं लेना है, एक सेंटीमीटर का यूज करते हुए चलना है। और यहाँ से अच्छी तरह से देखिए बच्चों, यहाँ पर इसको मिलाएंगे और यहाँ से मिलाने के बाद इस तरह से आगे की प्रोसेस को आप आगे करते रहेंगे बच्चों। ये आपको देखना है, ये सत्रह अठारह तक आप बना सकते हैं, ये बनाने के लिए कहा रहा है। इस तरह जब आप बनाएंगे तो ये एक वर्गमूल का रूप ले लेता है और ये सर्पिल विधि का ये उपयोग करता है। तो बच्चों ये आपका P हो गया, ये आपका बच्चों पी वन हो गया, ये आपका बच्चों पी टू हो गया, ये आपका पी थ्री हो गया। इस तरह जब हम आगे बढ़ेंगे बच्चों तो इसी तरह आपका बढ़ते हुए रहेगा। तो बच्चों यहाँ हम क्या लिखेंगे, अच्छी तरह से देख लीजिए, यहाँ लिखेंगे ओ पी आपका है ना, तो यहाँ लिखेंगे ओ पी बराबर कितना लिए, एक सेंटीमीटर लिए। उसके बाद ओ पी है ना, ओ पी लिए, उसके बाद ओ पी वन ये आपका है, ये क्या लिए ओ पी वन, ये कितना आपका है, ये रूट फाइव है, ये आप देख रहे हैं। तो ये आपका क्या होगा, रूट फोर हो जाएगा। और ये क्या हो जाएगा आपका, अच्छी तरह से देखते चलिए, ये आपका रूट थ्री हो जाएगा। ये five four three two one इस तरह ये आगे जाते आए। और यहाँ बच्चों आप देख रहे हैं ये आपका कितना वैल्यू हो जाएगा इसका, रूट टू हो जाएगा। और फिर यहाँ क्या ओ पी वन हो गया, फिर यहाँ ओ पी टू होगा, तो ओ पी टू कितना होगा, रूट थ्री होगा बच्चों। फिर आप देख रहे हैं इस तरह बढ़ेंगे, ओ पी थ्री जब आपका जाएगा बच्चों तो यहाँ आपका क्या होगा, तो रूट फोर हो जाएगा बच्चों। रूट फोर का वर्गमूल कितना होता है, टू होता है। इस तरह से आप बच्चों आगे बढ़ते हुए चलेंगे। ये आपको हम थ्री तक बताए, तो इस तरह बच्चों आप आगे बढ़ते हुए चलेंगे। इस तरह से बच्चों इसे आप आगे प्रयास करेंगे कि, और आप यहाँ पुनः एक बार अच्छी तरह देख लीजिए, आपको यहाँ पर रखकर क्या करना है, नब्बे डिग्री खड़ा करते हुए फिर मिला देना है, फिर आगे करते हुए नब्बे डिग्री मिलाना है, लेकिन आपको यहाँ से यहाँ की दूरी एक सेंटीमीटर ही लेना है, इस बात को याद रखिएगा। तो एक सर्पिल का रूप धारण कर लेता है, यही इसमें कहा जा रहा है। उम्मीद है बच्चों आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अगर किसी तरह का दिक्कत आपको हो तो कमेंट में आप इसका रिप्लाई कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.